हेलो बच्चों, welcome once again to my YouTube channel EduLover। Question number 29 में हम लोग पहुंच चुके हैं। इससे पहले क्वेश्चन नंबर 28 तक मैं आपको फिर से बता देता हूं। क्वेश्चन नंबर 28 तक हमने इससे पहले एक प्लेलिस्ट के फॉर्म में बनाकर रख दिया। अगर आपने अभी तक सैम्पल पेपर नहीं देखा है तो जाइए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पे, वहाँ पे आपको स्टैंडर्ड और बेसिक मैथ्स और साइंस का भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो जाकर देखो यार, अब नहीं देखोगे तो कब देखोगे? एग्जाम बहुत नज़दीक है तो आपको देखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 29 बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, बनाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आपको भी और मेरे को भी अभी बनाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ प्रॉब्लम है कि जैसे वो शेडेड रीजन देख लेते हैं क्वेश्चन छोड़कर भाग जाते हैं, और आप में से बहुत लोग होंगे ऐसे, अगर आपको डर लगता था और क्वेश्चन बनाने के बाद नहीं लगता, नहीं लगना शुरू हो जा रहा है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। चलिए फिलहाल क्वेश्चन नंबर 29 के बारे में बात करते हैं। हमें क्या करना है, in the figure A B C D is a square. A B C D क्या है, स्क्वायर है। आपको रेक्टेंगल के फॉर्म में भले ही दिख रहा होगा लेकिन स्क्वायर है, है ना। ऑफ साइड 14 सेंटीमीटर, और इसका साइड कितना है 14 सेंटीमीटर, ये भी 14 सेंटीमीटर, ये भी 14, ये भी 14, ये भी 14। आप बोलेंगे आप इधर भी ड्रॉ किए हैं, तो बताता हूँ यार, रुको तो, सब्र तो करो। अभी चल रहा है ना, बिहार में चल रहा है इलेक्शन, है ना, लालू यादव की तरह मत बुलवाओ मेरे से। Semicircle is drawn with the each side of the square as diameter, और यहाँ पे जो इसका, अ, साइड है वही इसका डायमीटर है। यहाँ पे देखो क्या है, एक सेमी सर्कल आपको ऐसे दिख रहा है, एक सेमी सर्कल आपको ऐसे दिख रहा है, उसी तरह से एक सेमी सर्कल आपको ऊपर में दिख रहा है, एक सेमी सर्कल आपको नीचे में दिख रहा है, दिख रहा है ना। देखने का नजरिया चेंज करो थोड़ा, इधर एक सेमी सर्कल, एक इधर, एक ऊपर, एक नीचे, दिख रहा है। उसी टाइप से यहाँ पर भी देखो, यहाँ पे ज़्यादा क्लियर दिख रहा है, है ना। चार सेमी सर्कल है। तो find the area of the shaded region. तो हमें जो शेडेड रीजन दे रहा हुआ है, डेंटिंग पेंटिंग किया हुआ है, उसी का हम लोग को एरिया फाइंड करना है। कैसे फाइंड करेंगे हम लोग, चलिए फाइंड करते हैं। बहुत इजी वे में है, मैं आपको पहले समझाता हूँ उसके बाद सो-, अ, सॉल्व करूँगा। चलिए समझते हैं कैसे होगा। थोड़ा वीडियो का लेंथ बड़ा हो सकता है यार, लेकिन सब्र रखो। अगर एक वीडियो से अगर आप लोग को पूरा शेडेड रीजन समझ में आता है तो आप लोग को सब्र रखना चाहिए। चलिए देखते हैं क्या करते हैं। हम लोग यहाँ पे फिगर के थ्रू समझते हैं कि कैसे इसका शेडेड रीजन निकालेंगे। सपोज करते हैं कि हम लोग सबसे पहले ऊपर वाले एक जो ऊपर ट्रायंगल दिया हुआ है और एक नीचे ट्रायंगल दिया है कुछ इस तरह से, सॉरी यार सर्कल दिया हुआ है, क्या हो गया मेरे टंग को, है ना। तो जब हम लोग इसका एरिया निकालेंगे तो कौन सा रीजन निकलेगा, एक रीजन अगर हम लोग सपोज टोटल एरिया निकाल दें, स्क्वायर है, हमें साइड पता है, उसका स्क्वायर कर देंगे तो स्क्वायर का एरिया हमें निकल जाएगा, है ना। स्क्वायर का एरिया कुछ भी करना है, अभी बस ध्यान रखो कि स्क्वायर का एरिया हम लोग को निकालना है। स्क्वायर का एरिया निकाल देंगे और उसमें से दो सेमी सर्कल का एरिया को माइनस कर देंगे, फिर से एक स्क्वायर के एरिया को हम लोग निकाल सकते हैं क्योंकि इसका साइड दिया हुआ है, है ना, बहुत अच्छी बात है। इसका साइड इसका डायमीटर भी होगा, है ना, इसका डायमीटर भी होगा, तो इससे इसका रेडियस फाइंड कर सकते हैं और इसका semicircle का एरिया भी निकाल सकते हैं। अभी करके दिखाऊंगा मैं, तो टेंशन नहीं लेना है, इसका एरिया निकाल देंगे तो हमें क्या निकलेगा, पूरे साइड में से यानी पूरे एरिया में से अगर इस एरिया और इस एरिया को मान माइनस कर दें तो क्या हमें ए एरिया नहीं मिल जाएगा, ए एरिया नहीं मिलेगा, एरिया यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक मिलेगा ना, मिलेगा ना यहाँ से यहाँ तक का एरिया। उसी तरह अगर मैं ऐसे भी ड्रॉ कर लूँ, इस टाइप से है, इस टाइप से है, और अब मैं क्या कर रहा हूँ, इधर के एरिया को निकाल दे रहा हूँ, इधर के एरिया को निकाल दे रहा हूँ और अगेन स्क्वायर से माइनस कर दे रहा हूँ, समझे। तो हमें क्या होगा, यहाँ और यहाँ का एरिया मिल जाएगा, उसके साथ साथ यहाँ का भी एरिया मिलेगा, दोनों मिलेगा। तो ये तो हमसे पूछा नहीं है यार, यहाँ तो देखो वाइट कर दिया है, नहीं ना पूछा है हमें तो बस इसीलिए पूछा, बहुत दिमाग लगा के क्वेश्चन बनाता है, है ना, बस आप लोग डर जाते हो, बस वही करना है, एक बार इसका एरिया निकाल कर माइनस करना है, तो एक बार उसका एरिया निकाल कर माइनस करना है। एरिया एरिया बहुत एरिया हुआ, चलो थोड़ा और करते हैं, बहुत मज़ा आएगा। हम लोग क्या कर लेते हैं, लेट अस कंसिडर, समझते चलना, ठीक है। आप लोग समझ चुके हो, आधा आधा बच बचा हुआ है। Four shaded region as 1 2 3 and 4, 1 2 3 and 4, है ना। चार हम लोग के पास साइडेड रीजन जिसका हम लोग ने ले लिया कि 1 2 3 4 है। नाउ अब हम लोग निकालते हैं एरिया ऑफ फर्स्ट, पहला का एरिया प्लस नीचे एक और होता है तो area of third, area of third. चलिए इसका, इसके लिए फॉर्मूला होगा एरिया ऑफ स्क्वायर होगा ना बबुआ, एरिया ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर कौन सा है, A B C D minus, minus क्या होगा, area of two semicircle, area of two semicircle, है ना। क्या होगा, area of square, area of square इसका साइड दिया हुआ है कितना, 14, तो स्क्वायर का क्या होता है, side into side minus area of two semicircle half, है ना, semicircle है तो हाफ हो गया, into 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 two semicircle है, ऐसे लिख दे रहा हूँ मैं, two into pi r square area होता है, semicircle है तो हाफ पाई आर स्क्वायर हो गया ना, fourteen to fifteen minus two into half pi r square, cancel हो गया, कितना हो गया 196 माइनस Twenty two by seven into diameter दिया हुआ है ना, हमें डायमीटर दिया हुआ है, डायमीटर है 14 है तो इसका रेडियस कितना होगा, हाफ होगा, that is seven into seven, seven से सेवन कैंसिल हो गया, हमारे पास आया 196 माइनस मल्टीप्लाई करेंगे दैट इज 154, और यही हमारा वैल्यू कितना आएगा, मैं थोड़ा ऊपर कर रहा हूँ, 154, तो हमारे पास कितना आएगा 54 सेंटीमीटर स्क्वायर, कुछ इतना ही आएगा ना यार, इतना ही आएगा ना जी। नहीं सर, क्या आप मल्टीप्लाई करते हैं, उल्लू हैं क्या। 42 सेंटीमीटर स्क्वायर इतना आया, 42 सेंटीमीटर स्क्वायर है। क्या है चलिए समझते हैं। यहाँ पे देखिए, एक हमने इस सर्कल को लिया, एक हमने इस सर्कल को लिया, मैं यहाँ ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, समझना फिर से इस टाइप से है। हमने क्या लिया, एक इसको लिया, अबे यार चलो ठीक है समझ लेना यार, 1 है और ये 2 है, या 3 है सॉरी। हमने क्या कर रहा है, एरिया ऑफ फर्स्ट और थर्ड का एरिया निकाल रहे हैं, यानी यहाँ का एरिया और यहाँ का एरिया निकाल रहे हैं हम। तो इसके लिए हमने क्या किया, टोटल एरिया निकाला, उसमें से इधर का एरिया माइनस किया और इधर का एरिया माइनस किया, वही तो किया area of two semicircle. Total area निकाला, एरिया ऑफ स्क्वायर निकाला, माइनस कर दिया area of two semicircle, तो यहाँ से निकल गया। उसी टाइप से हम लोग निकालेंगे सेकेंड और फोर्थ का, है ना, सेकेंड और फोर का, तो इसमें चलेंगे, इसमें चलेंगे, तो यहाँ से यहाँ का एरिया निकल जाएगा, तो सेम आएगा 42 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हम लोग नहीं करेंगे उतना, हम लोग यहाँ लिखेंगे similarly area of second plus four, area of second plus four again कितना आएगा 42 सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ आया, दोनों सेम है ना, सबका जो डायमीटर सेम है यार। इसको नोट करो जल्दी से, या फिर स्क्रीनशॉट आप लोग ले लेंगे, आगे का पार्ट हम लोग देखते हैं। दोनों एरिया हमारा आया है 42 और 42 सेंटीमीटर स्क्वायर, है ना। अब लिखेंगे now area of shaded region, area of shaded region. आप लोगों को समझ में आ रहा है ना यार, आप लोगों को समझ में आ रहा है ना? नहीं आ रहा होगा तो कमेंट सेक्शन में बताना, एक बार फिर से मैं बताऊंगा। थोड़ा अगर कॉम्प्लेक्स आपको लग रहा है थोड़ा कि कॉम्प्लेक्स हो गया है तो फिर मैं एक बार फिर से आपको बताऊंगा, है ना। एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या होगा, टोटल एरिया निकालो यार पहले, तो हम लोग लिखेंगे area of square, area of square उसमें से माइनस कर दो, किसको माइनस कर दो भाई, तो area of 1 2 3 4 minus area of Area of 1 2 3 and 4, यही होगा ना, एरिया ऑफ 1 2 3 4। चलिए area of sided region क्या होगा, एरिया ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर का साइड कितना है यार, 14 सेंटीमीटर, लिख दो 14 इंटू 14, समझे, समझे नहीं बच्चों, समझे, माइनस है तो माइनस। एरिया ऑफ 1 2 3 4 क्या था, 42 इंटू 2 है ना, दोनों का 42 42 आया था तो मैं 42 इंटू 2 कर दिया, कितना 196 माइनस 84, यानी हमारा आंसर आएगा 112 सेंटीमीटर स्क्वायर। हम देख लेना भाई सेंटीमीटर में है कि मीटर में, फिर मेरे को कमेंट सेक्शन में बोलते हो यार कि यूनिट गलत लिख दिया है ना, तो देख लेना सेंटीमीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर थोड़ा मोड़ा गलती हो जाता है यार, थोड़ा समझा करो है ना, हम भी छोटे बच्चे हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much for watching this video.